Hello students, welcome back to Khatri Educare. आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है Division यानी कि भाग। तो चलिए सबसे पहले थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं। एक एग्जाम्पल से शुरुआत करते हैं। यहाँ पे आपको पूछा है कि डिवाइड करना है, क्या है, divide 2437 बाई 16, ये आपको करना है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले ये 2, ये 4, ये 3 और ये 7, इसको हमने अरेंज किया, ये 16 को यहाँ पे लिखा। अब क्या करेंगे, सबसे पहले ये 2 नंबर लेंगे, तो 2 नंबर 16 से डिवाइड नहीं हो सकता, तो क्या करेंगे, 2 और 4 का एक ग्रुप बनाएंगे, ये नंबर साथ में लेंगे। अभी क्या आएगा, 1, 16 1 जा 16, 24 माइनस 16 करेंगे, क्या मिलेगा, 8। एक बोरो लिया, 14 माइनस 6, ये 8 आया। अब 8 को अगेन डिवाइड नहीं कर सकते 16 से, तो क्या करेंगे, नेक्स्ट जो नंबर है इसको यहाँ पे लिखकर एक ग्रुप बनाया, ये क्या बना, 83। 16 5 जा 80, 83 माइनस 80 किया, कितना आया, 3। अब 3 को अगेन डिवाइड नहीं कर सकते, क्या करेंगे, ये जो नेक्स्ट नंबर है इसको यहाँ पे लिखते हैं। अब बन गया 37। 16 2 जा 32, माइनस किया 37 माइनस 32, क्या बचा, ये बचा 5। अब 5 को डिवाइड नहीं कर सकते 16 से, और हमारे पास नेक्स्ट कोई डिजिट भी नहीं है, तो ये हो गया हमारा एक Basic Division. अब इसका आंसर क्या आया, यहाँ पे dividend है 2437, divisor है 16, quotient है 152 और remainder है 5। यानी कि देखिए दो नंबर है, एक नंबर है, इसको डिवाइड करना है 16 से, तो जिस नंबर को डिवाइड करना है ये नंबर होता है dividend. तो dividend है हमारा है यहाँ पर 2 4 3 एंड 7। इसके बाद में जिस नंबर से डिवाइड करना है बाई 16, तो 16 हो गया divisor, ये 16 को बोलेंगे divisor. कितनी बार डिवाइड हुआ है, 152, ये 152 हो गया quotient.
अब लास्ट जो नंबर रिमेनिंग है जिसमें अब हम इसको डिवाइड नहीं कर सकते, ये होता है remainder. Remainder आ गया 5। ये एक Long Division Method का एक बेसिक एग्जाम्पल है Division का, जो हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। यहाँ पर हमने इसको रिवाइज किया है और पहले जो वीडियोस आपको दिखा रखे हैं तो शायद आपने उसकी प्रैक्टिस तो कर ही ली होगी, नहीं तो उसकी प्रैक्टिस एक बार जरूर कर लेना। चलिए अब कुछ प्रॉपर्टीज देखते हैं Division की। Division की प्रॉपर्टी में फर्स्ट आता है कि एनी नंबर अगर डिवाइड किया है बाय इटसेल्फ तो हमेशा आपको रिजल्ट में quotient में 1 मिलेगा। 5 डिवाइडेड बाई 5 कितना आएगा? 5 1 जा 5। 10 डिवाइडेड बाई 10 कितना होगा? 1। 10 10 जा 1। कोई भी नंबर अगर उस नंबर को उसी नंबर से डिवाइड करते हैं तो हमेशा आपको रिजल्ट 1 या फिर quotient में 1 ही मिलेगा। सेकेंड प्रॉपर्टी की बात करते हैं। सेकेंड प्रॉपर्टी क्या है कि किसी भी नंबर को अगर डिवाइड किया है 1 से तो क्या मिलेगा? Number itself. Means 5 divided by 1 करता हूं तो आपको 5 ही मिलेगा। 10 डिवाइडेड बाई 1 किया तो आपको 10 मिलेगा। मीन्स जो नंबर है वही नंबर मिलेगा अगर उसमें Division by 1 है। Division by 0 is not possible. 5 divided by 0 possible नहीं है। 10 डिवाइडेड बाई 0 पॉसिबल नहीं है। तो मतलब कोई भी नंबर हो उसको हम 0 से डिवाइड नहीं कर सकते, वह पॉसिबल नहीं होता है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी आती है commutative law of multiplication does not hold true for division. Means हमने देखा था अगर 4 इंटू 5 करता हूं तो कितना आएगा? 20, और 5 इंटू 4 करता हूं तो क्या आएगा? 20। मीन्स नंबर के ऑर्डर चेंज करते हैं, आगे पीछे करते हैं तो रिजल्ट सेम आता है। ये जो कम्यूटेटिव लॉ है ये Division के लिए एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि नंबर चेंज करने से, इसका ऑर्डर चेंज करने से आपको रिजल्ट सेम नहीं मिलेगा। आपके पास आपको दे रखा है 20 डिवाइडेड बाई 5 करना है तो आपको क्या मिलेगा? 4, 5 4 जा 20। और अगर आप 5 को डिवाइड करेंगे 20 से, ऑर्डर चेंज किया कम्यूटेटिव लॉ, आपको 4 मिलेगा नहीं मिलेगा, ये कुछ और ही नंबर आएगा यहाँ पे। तो जो ये कम्यूटेटिव लॉ है मल्टीप्लिकेशन में जो लगता है वो Division के लिए एप्लीकेबल नहीं है।
नेक्स्ट जो आता है इसका प्रॉपर्टी वो है, अगर आपने एक बार Division कर लिया, Division करने से क्या होगा, आपको dividend और divisor तो आपको दे रखे होते हैं, आपको quotient और remainder मिलता है, लेकिन आपने जो Division सही किया है या नहीं किया है वो चेक करने के लिए क्या करते हैं, उसके लिए एक एक फॉर्मूला है या फिर आपको ये स्टेप फॉलो करना है। क्या करना है, आपको dividend निकालना पड़ेगा कि हमने जिस नंबर को डिवाइड किया था हमें वही नंबर मिलता है या नहीं मिलता है। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले divisor को और quotient को, इन दोनों को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे और उसके बाद में remainder को उसमें प्लस कर देंगे। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल देखिए, 5 करता हूं, डिवाइड करता हूं 4 से, तो quotient आएगा 1, माइनस किया remainder आया 1। तो अब मैं क्या करूंगा, divisor और quotient, ये 4 इंटू 1, तो 4 divisor है, quotient 1 है और साथ में remainder 1 है। तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले 4 इंटू 1 करूंगा, 4 प्लस 1 करूंगा, क्या मिला 5। तो किसी भी Division को चेक करने के लिए कि हमने Division सही किया है या नहीं किया है, अगर आप ये स्टेप फॉलो करेंगे या ये फॉर्मूला काम में लेंगे, यहाँ पे इनकी वैल्यूज पुट करके इन दोनों को मल्टीप्लाई करके जब remainder को ऐड करेंगे तो आपको dividend मिल जाएगा। अगर यह dividend वही आता है जो आपसे पूछा गया है तो आपका आंसर या आपका जो Division है वो आपने सही किया है, अदरवाइज आपका Division रॉन्ग है, उसको आपको वापस से चेक करना पड़ेगा। नेक्स्ट टॉपिक आता है रफ एस्टिमेट्स। ये मेथड से हम सिर्फ आंसर, मतलब इसका जो रिजल्ट quotient होता है उसको हम सिर्फ गेस कर सकते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं रफ एस्टिमेशन। अगर आपको एग्जैक्ट आंसर चाहिए तो फिर तो आपको Long Division Method ही करना पड़ेगा। लेकिन रफ एस्टिमेशन को भी एक बार समझते हैं कि आपको पूछा है, एक एग्जांपल लेते हैं कि आपको फाइंड आउट करना है quotient किससे, रफ estimation मेथड से, और दिया है कि 190 को आपको डिवाइड करना है 74 से। यहां पे हम क्या करेंगे, देखिए ये यहां पे मैं लिखता हूं Division है तो ये आएगा dividend, ये आएगा divisor. यहां पे क्या लिखेंगे, steps to finding the quotient फाइंड करने के लिए क्या स्टेप्स होंगे और quotient क्या आएगा। अब यहाँ पे dividend आपको दे रखा है 190 190, divisor है आपका 74। अब quotient फाइंड निकालने के लिए estimation मेथड से हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले करते हैं, मैं करूंगा 74 मल्टीप्लाई बाई 1, क्या रिजल्ट मिला 74। 74 जो नंबर है वो क्या है, ये dividend से छोटा है, ठीक है। नेक्स्ट करेंगे, अब नेक्स्ट ट्राई क्या करेंगे, अब मैं करता हूं 74 को 2 से मल्टीप्लाई, तो 4 2 जा 8, 7 2 जा 14। अब यहाँ पे 148 जो नंबर है वो भी छोटा है 190 से, ठीक है। अब एक और करते हैं, आगे क्या करेंगे, अब मैं 74 को मल्टीप्लाई करता हूं 3 से, तो 4 3 जा 12, 1 7 3 जा 21 एंड 122। अब ये जो 222 है ये बड़ा है 190 से। अब आप देखिए नियर बाई कौन सा है, 74 बहुत छोटा है, 148 नियर बाई आएगा, तो 140 के बाद का जो डिफरेंस है वो तो remainder में चला जाएगा। हमें चाहिए यहाँ पे quotient चाहिए, और 74 को अगर 3 से मल्टीप्लाई करूं तो नंबर quotient से, ये dividend से भी बड़ा हो रहा है, तो ये तो हमें नहीं लेना है, ये एकदम छोटा है, ये नियर बाई है। तो क्या किया था, 74 इंटू 2, quotient आया यहाँ पे 2। तो इस टाइप से जो है rough estimation में हम लोग पता लगाते हैं कि जो quotient है उसको कैसे निकाला जाता है। नेक्स्ट आता है आपका जो टॉपिक है वो है Division करना है, कोई भी नंबर है उसको 10, 100 एंड 1000 से, ये है नेक्स्ट टॉपिक, ठीक है। अब यहाँ पे हमने क्या करना है, तो सबसे पहले करेंगे हम लोग 10 से डिवाइड, फिर करेंगे 100 से, फिर 1000 से करेंगे। जैसा हमने मल्टीप्लिकेशन में भी किया था, multiply by 100 multiply by 1000। Example से शुरू करते हैं। आपको दे रखा है divide करना है किसको, 378 बाई 10 को। क्या करते हैं, Long Division Method, 3 7 8 divide करना है 10 से, क्या आएगा, 3 को तो डिवाइड नहीं कर सकते 10 से, 3 और 7 का ग्रुप बनाया, 10 3 जा 30, ये माइनस किया, यहाँ पे आया 7, 7 डिवाइड नहीं हो सकता, क्या करेंगे, लिखेंगे 8, 10 7 जा 70, माइनस किया, यहाँ पे आया 8। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए dividend है ये 378, उसके बाद divisor है, divisor क्या है 10 है, quotient क्या मिला, quotient मिला 37 और remainder आया 8। अब आप देखिए नंबर क्या है 378 था, ये है remainder और ये आ गया आपका quotient. देखिए ये 37 और ये 8। तो हमने जो Long Division Method किया है, तो कभी भी आपको डिवाइड बाय 10 पूछे तो आपको क्या करना है, जो भी नंबर दे रखा है उसका जो वंस का प्लेस है, ये वंस 10 है, ये 100, वंस का प्लेस मतलब जो लास्ट डिजिट है वो हमेशा उसका remainder रहेगा और उसके बाद की जो भी डिजिट है, ये 2 डिजिट का है, 1 हो, 3 हो, 4 हो, कुछ भी हो, ये वाले जो नंबर है ये हो जाएंगे इसके quotient. तो आप Long Division Method कीजिए या फिर आप डायरेक्टली एक डिजिट को remainder लिख दीजिए और 2 डिजिट को quotient लिख दीजिए। यहां से ये क्वेश्चन जो है आपका डायरेक्ट ही हो जाएगा एकदम शॉर्ट में। देखिए यहाँ पे इतना बड़ा मेथड था और यहाँ पे हमने इसको एक लाइन में ही इसको सॉल्व कर लिया। ये तो हो गया 10 से। अभी हम करते हैं डिवाइड बाई 100। आपको बोला है कि आपको डिवाइड करना है, क्या नंबर है 9856 को बाई 100 से। ठीक है, तो क्या करेंगे, Long Division Method 9856 ये 100, 9 को नहीं कर सकते डिवाइड, ग्रुप बनाया 98, 98 भी इससे डिवाइड नहीं हो सकता, तो फर्स्ट ग्रुप हमारा बना 3 डिजिट का 9 8 एंड 5 का। अब इसको डिवाइड करेंगे तो 100 9 जार 900, 985 में से 900 को माइनस किया तो 5 एंड ये बचा 8। 85 को भी डिवाइड नहीं कर सकते, क्या करेंगे 6 नंबर को यहाँ पे लिखेंगे। अब 100 8 जार 800, इसको इसमें से माइनस किया तो 6 5 0, ये हो गया 5, 8 माइनस 8 0। तो यहाँ पे हमें क्या मिला, dividend है 9856, divisor है 100, quotient है 98 और ये जो remainder है 56 है। अब देखिए dividend क्या है, 9 8 5 एंड 6 दिया है। डिवाइड किससे करना था, 100 से करना था। तो अब आप देखिए आपको remainder क्या मिला है 56, वो क्या है, ये नंबर की लास्ट दो डिजिट है। और quotient क्या मिला है 98, जो ये लास्ट डिजिट को छोड़कर पीछे का नंबर है। तो जब 100 की बात करते हैं, 100 को डिवाइड करना है तो आपको क्या करना है, सिंपल ये जो लास्ट दो डिजिट है वंस और टेंस, वंस और टेंस का जो प्लेस है ये दो डिजिट आपकी हो जाएगी remainder, और बाकी की जो भी डिजिट हो 3 4 5 6 जितना भी डिजिट हो वो हो जाएगा quotient. तो Long Division से करिए या शॉर्ट से करिए, ये फटाफट से हो जाएगा। इसके बाद है डिवाइड करना है किसको, एक नंबर है 1 4 3 2 1 9 को बाई 1000 से। क्या करेंगे, again long division method, 1 4 3 2 1 and 9 1000। क्या करेंगे, 1 को नहीं कर सकते, ग्रुप 14 का नहीं कर सकते, फिर 3 लिया तो नहीं कर सकते, फिर ये 2 लेंगे तो 4 डिजिट में 1 4 3 2, 1000 1 ये आ जाएगा यहाँ से 1000, माइनस किया तो ये 2 है, ये 3 है, ये 4 है। इसको डिवाइड नहीं कर सकते तो ये 1 आएगा यहाँ पे, 1000 को 4 टाइम्स मल्टीप्लाई किया ये आया 4000, इसको माइनस किया तो 1 2 3 ये आपको मिला। इसको डिवाइड नहीं कर सकते तो 9 का यहाँ पे लिखेंगे, क्या होगा 3 टाइम्स, 1000 को 3 टाइम्स मल्टीप्लाई किया तो 3000 आया, माइनस किया क्या मिला 9 1 2, ये तो 0 ही है, 3 माइनस 3 0 हो जाएगा। इसको डिवाइड नहीं कर सकते और नेक्स्ट में भी कोई नंबर नहीं है, तो ये हो गया remainder. तो इस क्वेश्चन में आप समझिए dividend क्या है 1 4 3 2 1 9, divisor क्या है 1000, quotient क्या आएगा 1 4 3, remainder क्या आया 219। यहाँ पे अब देखिए नंबर क्या था, 143219। remainder क्या है, नंबर की लास्ट 3 डिजिट। quotient क्या है, ये 3 डिजिट जो 1, 10, 100, 1000, 10,000 और जो लैख का प्लेस है ये 3 को छोड़ के बाकी का जो नंबर है ये क्या है, quotient है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कोई भी नंबर दे रखा है, देखिए यहाँ पे 3 0 है, ये लास्ट 3 डिजिट, 1000 की बात करते हैं तो लास्ट की 3 डिजिट remainder बन जाएगी और बाकी का कितना भी नंबर हो, कितने भी डिजिट का नंबर हो, ये हो जाएगा quotient. तो Division करना है, divide करना है किसी नंबर को 10 से, 100 से या 1000 से। 10 की बात करेंगे तो लास्ट 1 डिजिट remainder बन जाएगा और बाकी का नंबर quotient बन जाएगा। 100 की बात करेंगे तो लास्ट की 2 डिजिट है वो remainder बन जाएगी, बाकी का नंबर quotient बन जाएगा। 1000 की बात करते हैं तो लास्ट की 3 डिजिट ये remainder बन जाएगी और बाकी का नंबर जो है वो quotient बन जाएगा। तो आप Long Division Method से करिए या फिर ये वाला शॉर्ट ट्रिक लगा के एक ही लाइन में आप इसको Division कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आशा करता हूं कि आज के वीडियो का टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। Thank you.